ॐ गं गणपतये नमः। जय माँ तारा। Parashar Jyotirvigyan में आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन है। आज इस वीडियो के माध्यम से बुध ग्रह के 25 अप्रैल सन 2020 रात्रि दो बजकर तेईस मिनट पर होने वाले मेष राशि में परिवर्तन का सिंह राशि के जातकों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या नकारात्मक स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं तथा ग्रह किस प्रकार सिंह राशि के जातकों को सकारात्मक ऊर्जा प्रदान करेगा, इस विषय में वार्ता करते हैं। सिंह राशि के जातकों के एकादश स्थान के अधिपति बुध भाग्य स्थान में स्थित होंगे तथा यहाँ बुध चूंकि सूर्य के साथ अवस्थित हैं अतः अस्त स्थिति में रहेंगे। यहाँ बुध 9 मई सन 2020 प्रातः नौ बजकर पैंतीस मिनट तक विचरण करेंगे तथा अश्वनी भरणी और कृतिका नक्षत्र में इसी स्थिति के अनुसार विचरण करते रहेंगे। इस गणना का प्रभाव सिंह राशि के जातकों पर यह पड़ेगा कि उनके स्वभाव में थोड़ी निम्नता आ जाएगी, चिड़चिड़े होने की संभावनाएं हैं, अर्थात वह किसी भी वार्ता को, विषय को यदि गूढ़ता से उस पर विचार विमर्श करेंगे तो व्यवहार उस व्यक्ति के प्रति जिसके द्वारा वह विचार है अथवा परिवार के प्रति भी थोड़ा सकारात्मक नहीं रहेगा, क्योंकि वो एकांत स्थिति से उस पर विचार करेंगे और उसकी नकारात्मकता के विषय पर ही विचार करते रहेंगे, उसके सकारात्मक परिणाम पर विचार नहीं करेंगे। इस कारण सिंह राशि के जातकों पर थोड़ा चिड़चिड़ेपन की अवस्था बन सकती है। स्वास्थ्य भी थोड़ा निम्न रहेगा, शरीर के बाएं अंग में थोड़ी नकारात्मकता रह सकती है। विशेष तौर पर यदि कहा जाए तो पेट में बाईं ओर अथवा बाएं नेत्र पर इस समय रोग की स्थिति प्रदर्शित होती है। जिन सिंह राशि के जातकों को पित्त से संबंधित समस्या है अथवा जिन्हें थायराइड की प्रॉब्लम है, उन्हें इस समय पर थोड़ी स्थिति नकारात्मक प्रदर्शित होती है। यदि औषधि ले रहे हैं और विशेष प्रकार से एलोपैथिक ले रहे हैं तो रोग सकारात्मक हो जाएगा, अर्थात रोग में आपको आराम प्राप्त हो जाएगा। परंतु इस समय पर जो आयुर्वेदिक चिकित्सा कर रहे हैं उनको इस स्थिति में सकारात्मकता प्राप्त नहीं होगी।
तो जिन लोगों को यह रोग हैं या इससे संबंधित रोगों की स्थिति प्रदर्शित हो रही है, उन्हें एलोपैथिक दवाइयों का प्रयोग करना चाहिए, एलोपैथिक औषधियों का प्रयोग करना चाहिए। स्वास्थ्य के प्रति आपको सजग रहना चाहिए, इसमें बिल्कुल भी न्यूनता आपको नहीं रखनी चाहिए, नहीं बरतनी चाहिए। परिवार में सभी लोग प्रफुल्लित रहेंगे, परिवार में सुख की स्थितियां रहेंगी, कुटुंब में भी मंगल रहेगा, अर्थात आसपास के परिवेश में नकारात्मक स्थितियां कम प्रदर्शित होती हैं। धन प्राप्त हो सकता है, धन के मार्ग भी प्राप्त हो सकते हैं, धन की स्थितियां प्राप्त हो सकती हैं। सुख होते हुए भी सुख का अनुभव यहाँ सिंह राशि के जातक नहीं कर पा रहे हैं, अर्थात आराम का अनुभव नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि कार्य के इर्द गिर्द हमेशा एकत्रित रहने के कारण अपने आप को निढाल अनुभव कर रहे हैं, अर्थात अपने आप को एक कमजोर स्थिति में अनुभव कर रहे हैं। परिवर्तन करें, 9 मई के पश्चात यह स्थिति परिवर्तित हो जाएगी, बुध पुनः उदयी हो जाएंगे, आपके गुणों में एक उत्साह भर देंगे, क्योंकि अस्त स्थिति से जिस जैसे ही सूर्य से द्वितीय स्थान पर आएंगे तुरंत आपको गुणों का भंडार बना देंगे। सिंह राशि के जातकों को वैचारिक क्षमता पर निर्भर रहना चाहिए, वैचारिक क्षमता की ओर विचार करना चाहिए। जिस प्रकार पहले कह चुके हैं कि आप एक बिंदु पर विचार करेंगे, एक बिंदु के इर्द गिर्द ही आपका मस्तिष्क घूमता रहेगा, ऐसा ना करें, यह स्थिति पर प्रदर्शित होगी। संतान की ओर से भी चिंता का विषय बनेगा, संतान की ओर से भी चिंता करेंगे, परंतु इसकी अधिक आवश्यकता नहीं है। समय विपरीत है, नकारात्मक है, परंतु हमेशा नहीं रहेगा। रोग अधिक समय तक आप पर नहीं रहेगा, अधिक समय तक प्रबल नहीं रहेगा। रोग की स्थितियां अधिक आपको पराजित नहीं कर पाएंगी। ग्रस्त जीवन साथी का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। किसी छुपे हुए धन, अर्थात जिसकी आशा आपको थी, वह प्राप्त होने की संभावनाएं नहीं है। किसी कार्य के होने की जो आप योजना बना रहे थे उसमें अड़चन आ गई है समय की स्थिति के कारण, यह भी एक निराशा का कारण हो सकता है। भाग्य की भाग्य में भी अटकलें बनी हुई हैं।
लाभ के अवसर सुनिश्चित होंगे, यह भी निश्चित है। समय आने पर लाभ प्राप्त होगा, धन का व्यय कम होगा, धन के व्यय की स्थितियां कम होंगी, हानि की तो संभावनाएं न के बराबर हैं। सिंह राशि के जो जातक जिनका वर्तमान समय में चिकित्सा के क्षेत्र से संबंध है, अथवा इसमें भी वह जातक जो औषधियों के आदान प्रदान प्रदान करने के क्षेत्र में कार्य करते हैं, उनको विशेष सफलता प्राप्त होगी। क्योंकि सिंह राशि के जातकों के स्वामी इस माह उच्च के हैं, तो एक विशेष प्रकार का उत्साह तो आपके अंदर बना ही रहेगा। एक नई खोज करने की चाह, एक अपने कार्य क्षेत्र में नए मार्ग प्रदर्शित करने की चाह, यह आपके अंदर बनी रहेगी। इस पर कार्य कीजिए, इसमें यह समय बिताइए, इसमें यह समय व्यतीत कीजिए, भाग्य सुदृढ़ होगा, नवीन मार्ग प्रशस्त होंगे। इन सभी समस्याओं से निवृत्ति के लिए सिंह राशि के जातकों को इस माह इस मुद्रा का प्रदर्शन करना चाहिए। प्रतिदिन सत्तावन से तिरसठ मिनट अर्थात एक घंटा तीन मिनट तक का समय इस मुद्रा के प्रदर्शन में लगाना चाहिए। इस मुद्रा को आप दिन में दो बार अथवा तीन बार में भी कर सकते हैं, अर्थात इस समय को दो या तीन बार में आप डिवाइड कर सकते हैं। इसके साथ साथ भगवान शंकर का पंचाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें। अवश्य ही कार्यों में सफलता प्राप्त होगी, समस्याओं से निवृत्ति प्राप्त होगी, मन की शांति पुनः लौट आएगी, विचार की प्रखरता प्राप्त होगी। धन्यवाद। शुभम भवतु। भगवान गणपति तथा माँ तारा आपका कल्याण करें।